दोस्तों आज बात करेंगे बहुत ही कमाल की एक Photoshop की टेक्निक के बारे में। अब ये जो टेक्निक है दोस्तों बिगनर फोटोग्राफर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे बिगनर फोटोग्राफर्स हैं उनके पास में दोस्तों ना तो फ्लैश होता है ना ही किसी तरह की स्टूडियो स्ट्रोब होती है, जिस वजह से जब भी वो पोर्ट्रेट photography करते हैं तो वो अपने पोर्ट्रेट्स को ज़्यादा क्रिएटिव नहीं बना पाते। यहाँ मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों जेल इफेक्ट का या डुअल LIGHTING इफेक्ट का। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये एक इस तरह के जो क्रिएटिव पोर्ट्रेट्स हैं फैशन photography में, पोर्ट्रेट photography में काफ़ी जो है बहुत ट्रेंड में रहते हैं। तो इस तरह के जो इफेक्ट है, तो एज अ बिगनर अगर आपके पास में कोई भी गियर्स नहीं है, LIGHTING गियर्स, तो चिंता की कोई बात नहीं है। मैं आपको आज एक सिंपल, आपको एक सिर्फ एक टूल समझना है Photoshop का। अगर आप उसे ठीक से समझ लेंगे तो आप देखेंगे कि बिल्कुल आप इस तरह का इफेक्ट अपने Photoshop के अंदर क्रिएट कर पाएंगे। छोटा सा वीडियो है तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलिए। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। अब दोस्तों आप एक पिक्चर स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये ऑलरेडी मैंने एक पिक्चर लिया था, बिल्कुल एक पोर्ट्रेट है, हेडशॉट है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, इस इमेज को जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसे करना है हमें डुप्लीकेट। डुप्लीकेट कर लिया और यहाँ पर हमें नीचे जाना है और यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है दोस्तों। बहुत ही सिंपल टूल है जिसका नाम है Gradient tool. अब इस Gradient tool को हम जैसे ही क्लिक करेंगे इसके ऊपर, बस ये टूल आपको समझ लेना है। अब जैसे आप Gradient tool जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ब्लैक, ग्रे और थोड़ा सा व्हाइट कलर। तो यहाँ पर आपको बस इस ग्रेडियंट पे क्लिक करना है इस तरह से देखिए, और जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर चार छोटे छोटे स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं, इधर ब्लैक है, इधर व्हाइट है, इधर फिर ब्लैक है और इधर ब्लैक। तो आपको जो नीचे वाला ब्लैक स्क्वायर है इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए इस तरह से देखिए, और यहाँ पर कलर आ गया है ब्लैक। बस अब आपको इस कलर पे क्लिक करना है। जैसे हम करेंगे इसके ऊपर क्लिक तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमें खूब सारे जो है कलर कोड्स दिखाई दे रहे हैं। तो इस बार को जो है आप इस तरह से रेस करिए तो आप देखेंगे अलग-अलग कलर्स आप चूज कर सकते हैं। जिस तरह का इफेक्ट भी आपको चाहिए आप यहाँ से यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल जो कलर कोड चूज कर रहा हूँ, जैसे कि समझ लीजिए रेड, तो आप देख रहे हैं जैसे मैंने चूज किया ऊपर रेड पे क्लिक किया, ये रेड एक तरह से जो है कलर कोड मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब हमें क्लिक करना है सीधा सा ओके पे। अब देख रही है आप ओके पे हमने क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो आप देख रहे हैं राइट राइट हैंड साइड में ब्लैक स्क्वायर है, इस पर हम क्लिक करेंगे और इसे हम फिलहाल कर देंगे यहाँ से डिलीट। तो अब आप देख रहे हैं अच्छे से जो है हमारा ये रेड कलर थोड़ा स्प्रेड हो गया है मॉडल के फेस के ऊपर। अभी काम पूरा नहीं हुआ है, अब हमको एक काम करना है सीधा सीधा, वो ये दोस्तों कि यहाँ से जो है हमें इसको करना है ओके पे क्लिक। अब जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखा रहा है एंगल 90, तो इसे हमें 90 ना करके हमको कर देना है सीधा 0। तो 0 करते ही देख रहे हैं आप इसका एंगल चेंज हो गया। अब ये जो रेडिश है पूरा जो है थोड़ा लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट हो गया है। अब एक बार फिर हम जो है ऊपर ग्रेडियंट पे क्लिक करेंगे इस तरह से, और हम हमारा जो ये ब्लैक बॉक्स है इसको हम थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। ये आपको यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से, कितना फेस पे आपको रेड चाहिए या कितना नहीं चाहिए वो आपको अपने एस्थेटिक सेंस से आपको चूज़ करना पड़ेगा। तो मैं फ़िलहाल इसे देखिए राइट हैंड साइड में लेके जा रहा हूँ। तो देखिए इस तरह से, और देख रहे हैं काफ़ी फेस हमारा जो है अच्छे से रेड से कवर हो रहा है, यानी कि रेड जेल का थोड़ा थोड़ा इफेक्ट आ रहा है, लेकिन अभी काम पूरा नहीं हुआ है। और इस वाइट बॉक्स को भी जो है अब हम लेफ्ट साइड में हम शिफ्ट करेंगे ताकि हमें पता चले कि हमें किस तरह से इफेक्ट चाहिए। देखिए इस तरह से, तो ये थोड़ा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बट बहुत ईजी टेक्निक है। मैं थोड़ा सा इसको और आगे ले लेता हूँ, ये देखिए, तो आप देख रहे हैं मैं इसको थोड़ा सा और आगे ले लेता हूँ दोस्तों। सो ऑलमोस्ट मैंने इसको आइस तक कवर कर लिया है और अब हम करेंगे यहाँ पे इसको ओके करते हैं। ये देखिए ओके पे क्लिक करने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर जो है सीधा सीधा ओके पे एक बार और क्लिक करना है। और अब आप देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा जो है रेड इफेक्ट काफ़ी अच्छे से आ गया है, लेकिन अभी काम पूरा नहीं हुआ है। अभी हमें वापस जाना है नीचे। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सेटिंग जो है नॉर्मल पे, इस सेटिंग को हमें चेंज करना है। नॉर्मल से हम जाएंगे दोस्तों सीधा यहाँ पर कलर पे। देखिए जैसे हम दोस्तों कलर पे गए, ये हमने कलर चूज कर लिया है यहाँ पर राइट हैंड साइड पे आप देख पा रहे हैं। जैसे हमने कलर चूज किया, आप देख रहे हैं कि वो जो जेल वाला इफेक्ट है वो अब हमें मॉडल के फेस के ऊपर दिखाई देने लगा है। जैसे कि जब हम एक्चुअल में जब लाइट के ऊपर जेल लगाते हैं तो इसी तरह का इफेक्ट आता है। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ पर हमारा जो डुअल कलर की हम बात कर रहे थे, यानी कि दूसरे कलर की, वो थोड़ा सा मिसिंग है। तो अब हमें क्या करना है, इस पूरी लेयर को हम यहाँ से डुप्लीकेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने डुप्लीकेट कर लिया। अब जो ऊपर वाली लेयर है उस पर हमें क्लिक करना है। ये देखिए इस तरह से हमने क्लिक किया और एक बार फिर जो है ये एंगल जो है इसे हमें जीरो की जगह कर देना है 180 डिग्री। तो मैंने कर दिया ऐसे 180 डिग्री। तो आप देख रहे हैं कि 180 करते ही पूरे फेस के ऊपर जो है रेड जेल वाला इफेक्ट आ गया है। और अब हम वापस जो है ग्रेडियंट जहाँ पे रेड कलर दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। देखिए इस तरह से। और यहाँ पर जो नीचे आप देख रहे हैं एक रेड स्क्वायर दिख रहा है, इस पर हम वापस क्लिक करेंगे। ये देखिए इस तरह से। And then again we have to click on colour. अब जैसे हमने कलर पे चूज किया तो यहाँ से अब आप अपना सेकंड कलर चूज कर सकते हैं जो भी आपको लेना है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको नीचे लेता हूँ दोस्तों। देखिए ये थोड़ा सा मैं जा रहा हूँ ब्लू कलर की तरफ ताकि थोड़ा सा कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा रेड एंड ब्लू का। देखिए इस तरह से ये आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं कौन सा कलर आपको चाहिए या नहीं चाहिए। और देखिए मैंने यहाँ से अभी सेलेक्ट कर लिया है, मान लीजिए ये थोड़ा ब्लू कलर इस तरह से। And then I clicked on okay. अब यहाँ पर मैंने क्लिक किया है। अब आप देख रहे हैं कि बहुत अच्छे से हमें जो है डुअल कलर नजर आने लगे हैं, लेकिन इसको थोड़ा सा और पॉलिश करते हैं। अब यहाँ पर आपको कितना चाहिए कितना नहीं चाहिए, तो एक बार आप ऊपर की जो ये आप देख रहे हैं ब्लैक बॉक्स और रेड बॉक्स, इसको आप अपने टेस्ट के हिसाब से जो है आगे पीछे कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैं थोड़ा सा कर रहा हूँ तो आप पूरा ज़्यादा ब्लू दिखाई दे रहा है तो मैं इसे थोड़ा सा कम कर देता हूँ दोस्तों। ये देखिए थोड़ा आपको बैलेंस करना पड़ेगा कितना आपको चाहिए, देखिए इस तरह से, ताकि थोड़ा सा नेचुरल लगे इफेक्ट हमारा। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि बहुत ही अच्छे से जो है डुअल कलर इफेक्ट आ गया है, बिल्कुल जेल वाला इफेक्ट जो कि फैशन photography में, पोर्ट्रेट photography में, क्रिएटिव पोर्ट्रेट्स में बहुत ही अच्छा लगता है। अब दोस्तों मैं यहाँ करता हूँ क्लिक ओके पे। अब जैसे मैंने ओके पे क्लिक किया तो अब आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन, ये हमने एंगल 180 डिग्री पे सेट किया है। अगर हम नीचे आप देखेंगे एक ऑप्शन है रिवर्स का, तो आप इसे रिवर्स भी कर सकते हैं। जैसे मैंने रिवर्स सेलेक्ट किया, ये देखिए इस तरह से कलर आपका जेल इफेक्ट जो है स्वैप हो गया, यहाँ से दूसरी साइड चला गया। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। रिवर्स हटाने के बाद में अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पर एंगल्स भी चेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए 180 की जगह मैं कर देता हूँ 120, तो देखिए आपको बिल्कुल अलग तरह का इफेक्ट नजर आ रहा है, थोड़ा सा इफेक्ट चेंज हो गया। या मैं इसे कर देता हूँ 120 की जगह फॉर एग्जांपल 170, तो देख लीजिए आप इस तरह से। तो आप अलग-अलग कलर जो है वो चूज कर सकते हैं। मान लीजिए आपको ये सेटिंग अच्छी नहीं लग रही है तो आप अगेन ग्रेडियंट के ऊपर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर अगेन जो आप देख रहे हैं ब्लू ब्लॉक्स है, ब्लू बॉक्स पे क्लिक करेंगे, फिर हम कलर पे जाएंगे। मान लीजिए आपको ग्रीन चाहिए तो इस तरह से आप जो है ग्रीन कलर सेलेक्ट कर सकते हैं, या थोड़ा डार्क चाहिए तो इस तरह से आप उस कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं, या कोई दूसरा चाहिए तो आप इस तरह से अलग-अलग कलर्स जो हैं वो आप डुअल इफेक्ट जो है, डुअल लाइटिंग इफेक्ट अपने पोर्ट्रेट के अंदर ला सकते हैं। तो ये जो दोस्तों मैंने एक छोटी सी एक टेक्निक थी, मैं इसे कर देता हूँ ओके। तो आप देख पा रहे हैं ये हमें पिक्चर कितनी अच्छी जो है, बिल्कुल हमने Photoshop के अंदर ही स्टूडियो वाला जो इफेक्ट होता है, जेल लाइटिंग का इफेक्ट, या जो हम जेल्स यूज़ करते हैं तो इस तरह के पिक्चर्स हमें मिलते हैं। लेकिन वहाँ पर काफ़ी सारा टाइम भी लगता है, लेकिन हमने Photoshop में बहुत आसानी से वो सारा इफेक्ट जो है अचीव कर लिया। तो एज अ बिगनर फोटोग्राफर दोस्तों, अगर आपके पास में गियर्स नहीं है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, छोटी सी टेक्निक को आप प्रैक्टिस करिए। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ये टेक्निक पसंद आई होगी, और आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये टेक्निक आपको कैसी लगी। और अगर इस तरह की वीडियोस आप और देखना चाहते हैं Photoshop के, तो मैं आने वाले टाइम में आपके लिए लेके आता रहूँगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.